हाय दोस्तों, आज का वीडियो ना सच में काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा, क्योंकि इस वीडियो पर मैं मेरा एक्सपीरियंस आज आप सबके साथ आसान भाषा में शेयर करने का कोशिश करूंगा। अगर आप लोग रिंक एप्लीकेशन के माध्यम से लोन के लिए अप्लाई किए हो लेकिन लोन का अप्रूवल नहीं मिला है, मतलब रिजेक्ट हो चुका है, उस स्थिति में क्या प्रोसेस फॉलो करने से आगे जाके आपको रिंग एप्लीकेशन के माध्यम से कुछ लोन तथा क्रेडिट लिमिट मिलेगा, इस बारे में जानकारियाँ शेयर करूंगा, जो कि मेरा एक्सपीरियंस है और मेरा नॉलेज है। साथ में इस पार्टिकुलर वीडियो पर मेरा एक्सपेरिमेंट का हिस्सा भी जुड़ा हुआ है। वीडियो को बिना स्किप किए स्टार्टिंग से लेके एंड तक ध्यान से देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के माध्यम से। दोस्तों, मैंने लगभग लगभग छः महीना पहले रिंग एप्लीकेशन के माध्यम से लोन के लिए अप्लाई किया था, लेकिन मुझे उस समय पर किसी भी प्रकार का कोई क्रेडिट लिमिट नहीं मिला था। और आज यानी नवंबर साल 2023 में मुझे फाइनली रिंग एप्लीकेशन से तीन हज़ार रुपीज़ का क्रेडिट लिमिट मिल चुका है। अभी मुझे फर्स्ट टाइम नहीं मिला था, लेकिन ये सेकंड टाइम अप्लाई करने से किस प्रकार से मुझे ये मिला है, मैंने क्या-क्या प्रोसेस किया, क्या-क्या चीज़ें इंप्रूव किया, ये आप सबके साथ मैं शेयर करूंगा। और हाँ, चैनल को अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मैंने जब छः महीने पहले रिंग एप्लीकेशन के माध्यम से लोन के लिए अप्लाई किया था, जब मुझे रिजेक्ट कर दिया गया था, सो मैं सबसे पहले ये पता लगाया था मुझे किस लिए आखिर अप्रूवल नहीं मिला। और उसके बाद मैंने ये आविष्कार किया कि भाई साहब मेरा जो क्रेडिट स्कोर है ये रिंग का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इसके ऊपर फिट नहीं है। हालांकि रिंग एप्लीकेशन अगर आपको रिजेक्ट कर देते हैं, इससे पहले एक से अधिकतर कारण हो सकता है। हो सके अपना इनकम बहुत ही कम है, उसके अलावा अपना क्रेडिट स्कोर खराब है, अपना क्रेडिट स्कोर डाउन है, उसके अलावा डॉक्यूमेंट का जो डिटेल्स है उसका मिसमैच भी हो सकता है। मतलब इस प्रकार का तमाम कारण होता है जिसके कारण लोन नहीं मिलता है। लोन रिजेक्शन का पीछे एक कारण भी हो सकता है और कभी-कभी एक से अधिकतर कारण भी हो सकता है। सो आप सबसे पहले पता कीजिए आपको आखिर किस लिए लोन के लिए रिजेक्ट कर दिया गया है। और हाँ, MY M MONITOR Channel पर इस बारे में ऑलरेडी वीडियो है, रिंग एप्लीकेशन क्यों आपको लोन के लिए रिजेक्ट करते हैं।
अभी जब आपको पता चल जाएगा कि आपको रिजेक्ट किस लिए किया गया है, अभी वो चीज़ को आप इम्प्रूव कीजिए। ज़्यादातर कस्टमर को रिंग एप्लीकेशन लोन के लिए रिजेक्ट कर देते हैं क्रेडिट स्कोर के बेसिस पर, क्योंकि भाई साहब जिन लोगों का सैलरी महीने का पचास हज़ार, साठ हज़ार, एक लाख है, वो लोग क्यों पाँच हज़ार, दस हज़ार लिमिट के लिए रिंग एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे। सो उन लोगों का रिंग एप्लीकेशन तो ज़रूरत है नहीं। अभी जिन लोगों का इनकम कम है, मतलब जो ज़रूरी है उससे भी कम है, ज़्यादातर वही लोग रिंग एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं। अभी सवाल है, सो भाई साहब मैं क्यों रिंग एप्लीकेशन को यूज़ कर रहा हूँ? मैं एक फाइनेंशियल एडवाइज़र हूँ और मेरे पास एक वैलिड सर्टिफिकेट है और मैं लोगों को फाइनेंस के बारे में जानकारी देते रहता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है। उसके साथ साथ मेरा एक्सपीरियंस भी होता है और भाई ये एक्सपीरियंस एक बहुत ही बड़ा अस्त्र है, इसलिए मैं रिंग एप्लीकेशन को भी नहीं छोड़ता हूँ। बाय the way ये तो ज़रूरी नहीं है, लेकिन जैसे कि मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए और मेरा नॉलेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे खुद के लिए, सो इसलिए मैं रिंग एप्लीकेशन को यूज़ करता हूँ। मुझे पता चला था मुझे क्रेडिट स्कोर के कारण रिजेक्ट कर दिया गया था। अभी क्रेडिट स्कोर को इंप्रूव करना पड़ेगा और ज़्यादातर कस्टमर को क्रेडिट स्कोर के लिए ही रिजेक्ट कर दिया जाता है, उसके अलावा इनकम के लिए रिजेक्ट कर दिया जाता है, क्योंकि 2023 का ये लेटेस्ट जमाने पर डॉक्यूमेंट का जो डिटेल्स है ये मिसमैच होगा, ऐसा बहुत ही कम कस्टमर मिलेगा। सो क्रेडिट स्कोर और इनकम के लिए ही ज़्यादातर केस पर रिंग एप्लीकेशन कस्टमर को लोन के लिए रिजेक्ट कर देते हैं। अभी आपको इंप्रूव करना पड़ेगा दो चीज़, एक होता है क्रेडिट स्कोर और है इनकम। अगर अपना इनकम बहुत ही कम है तो उसको इम्प्रूव कीजिए, मतलब ऐसा नहीं है कि अपना इनकम अगर दस हज़ार है उसको एक लाख तक लेके जाइए, ऐसा नहीं है। दस हज़ार है उसको बारह कीजिए, पंद्रह कीजिए, मतलब थोड़ा सा ज़्यादा कीजिए। और इम्पोर्टेंट चीज़ रह जाता है क्रेडिट स्कोर। क्रेडिट स्कोर को आप इम्प्रूव कीजिए। अभी क्रेडिट स्कोर को इम्प्रूव करने का ऐसे बहुत सारा अलग-अलग तरीका है, जैसे कि अगर आप बहुत ही ज़्यादा लोन या फिर क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करते हो सो प्लीज़ ज़्यादा अप्लाई मत कीजिए, क्योंकि इससे भी अपना क्रेडिट स्कोर के ऊपर नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है। उसके अलावा अगर आपने बहुत ही ज़्यादा मात्रा में लोन लेके रखे हो, प्लीज़ जितना जल्दी हो सके लोन को क्लोज करते रहिए अगर आपके पास उतना पैसा है तो। और एक चीज़ है, मैंने ऐसा भी कुछ लोग देखा हूँ जिन लोगों का नाम पर ऑलरेडी पाँच छः लोन चल रहा है, फिर भी उन लोगों को प्री अप्रूवल लोन का ऑफर मिल रहा है, क्योंकि उनका इनकम का जो रेंज है ये बहुत ही ज़्यादा है। वो लोग और भी पाँच छः लोन को चला सकते हैं काफ़ी आसानी से। सो अपना जो इनकम है उसके बेसिस पर ये ईएमआई चार्ज किया जाता है। ये कुछ अलग चीज़ें हैं, मैं आप सबको इस बारे में डिटेल में जानकारी दूंगा अलग से किसी वीडियो पर।
और अगर मान के चलिए आपके पास क्रेडिट कार्ड, पे लेटर जैसा कुछ फाइनेंशियल सर्विसेज है, सो उसका स्पेंड का जो अमाउंट है इसको बहुत ही कम रखिए, मतलब तीस परसेंटेज से कम रखिए। अगर आपको क्रेडिट लिमिट मिला है या फिर क्रेडिट कार्ड मिला है सो उसका जो स्पेंड है वो तीस परसेंट से कम रखिए। बस ये कुछ चीज़ें आप अप्लाई कीजिए, आने वाले एक से दो महीने के अंदर अंदर अपना क्रेडिट स्कोर इंप्रूव हो जाएगा। और हाँ, अगर आप लोन का ईएमआई सही टाइम पर रिपेमेंट नहीं करते हो उस स्थिति में भी क्रेडिट स्कोर डाउन हो जाता है, सो ऐसा भी मत कीजिए। मतलब क्रेडिट स्कोर इंप्रूव करने का जितना भी टिप्स आपको पता है उसको फॉलो कीजिए, क्रेडिट स्कोर को इंप्रूव कीजिए। और रिंग एप्लीकेशन आपको फिर से दोबारा मौका देते हैं रीअप्लाई करने का, तीन महीने के बाद या फिर चार महीने के बाद, छः महीने के बाद। उस समय पर अगर अपना क्रेडिट स्कोर सही हो जाता है और अपना इनकम का लेवल थोड़ा बहुत हाई होता है, सो भैया आपको नेक्स्ट टाइम क्रेडिट लिमिट मिल जाएगा Ring App से। अभी देखिए मैं आ चुका हूँ प्ले स्टोर पर, ये है रिंग एप्लीकेशन, मैंने इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पर देखिए मुझे तीन हज़ार रुपीज़ का क्रेडिट लिमिट मिला है, जिसमें से मैंने ऑलरेडी पाँच सौ रुपीज़ को स्पेंड कर चुका हूँ। मतलब मुझे भी तो एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके आगे अगर कुछ क्वेश्चंस है या फिर कुछ डाउट है, कमेंट के माध्यम से आप लोग मुझे पूछ सकते हो। वीडियो को अंत तक देखने के लिए और अपना कीमती समय मेरे साथ शेयर करने के लिए आप सबको दिल से बहुत बहुत शुक्रिया।